tejashwi yadav की बात करें जो जिनसे बाकायदा सीबीआई मुख्यालय में पूछताछ चल रही थी, तो tejashwi yadav भी सीबीआई मुख्यालय से निकल के अपने आवास न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी जाने के लिए रवाना हो चुके हैं।
जी
तो वहीं दूसरी तरफ Misa Bharti भी अब ईडी मुख्यालय से निकलकर अपने आवास के लिए रवाना हो चुकी हैं। इस वक्त मैं ईडी मुख्यालय पे हूं और ईडी के सूत्रों की अगर बात करें तो जिस तरह से जमीन के बदले नौकरी देने वाले मामले में मीसा भारती से पूछताछ की जा रही थी, तकरीबन 3 घंटे तक पूछताछ करने के बाद अब इस वक्त में लंच ब्रेक हुआ है, 1 घंटे का लंच ब्रेक हुआ है और 1 घंटे के बाद जरूरत पड़ने पर फिर से मीसा भारती को बुलाया जा सकता है पूछताछ के लिए। इसके साथ ही tejashwi yadav की बात करें तो tejashwi yadav भी लंच ब्रेक के बाद सीबीआई ज्वाइन कर सकते हैं। और इस मामले में हालांकि ना सीबीआई के ना तो tejashwi yadav ने भी कोई स्टेटमेंट दिया है, ना ही मीसा भारती के द्वारा स्टेटमेंट दिया गया। अभी इस वक्त में भी मीसा भारती से भी सवाल जब बाहर निकल रही थी उनसे पूछा गया, हालांकि उन्होंने मीडिया का कोई भी जवाब नहीं दिया और अपने कार में बैठ करके वहां से निकल गई हैं। लेकिन देखना लाजमी होगा क्या 1 घंटे के बाद वो पूछताछ की प्रक्रिया में आएंगी या नहीं।
जी
लेकिन जिस तरह से अगर बात करें सवालों की फहरिस्त की बात करें तो पहले राउंड की जो पूछताछ हुई है उसमें बहुत ज़्यादा संतोषजनक जवाब ईडी को नहीं मिला है। मीसा भारती से कई ऐसे सवाल पूछे गए, उसमें वो संतोषजनक जवाब ईडी को अभी नहीं दिए हैं। लेकिन इस मामले में जो विस्तार से पूछताछ का जो दौर है वो आगे कंटिन्यू रहेगा और आगे जब इस मामले में पूछताछ की जाएगी तो हो सकता है कि मीसा भारती इस मामले पर विस्तार से तमाम सवालों का जवाब दे। लेकिन जिस तरह से कहा जाए कि लालू परिवार के लिए आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है।
शंकर, फिलहाल जिस आवास पर, जिस न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी के मकान में tejashwi yadav रह रहे हैं, हालांकि बताया गया कि वो एक कंपनी के नाम से रजिस्टर्ड है, लेकिन उसको आवास के रूप में tejashwi yadav इस्तेमाल करते हैं और खास करके इसी पर जो नजर है वो सीबीआई की भी टिकी हुई है इस land for job मामले में।
और
उसको लेकर के क्या सवालात कुछ पूछे गए हैं, क्या जानकारी इकट्ठी करने की कोशिश सीबीआई ने की है तेजस्वी से?
देखिए, जिस तरह से जो न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी का आवास है वो उसी आवास में tejashwi yadav रहते हैं। तो tejashwi yadav और उनकी वाइफ जो है उसी आवास में रहती हैं और मीसा भारती जो है वो पंडारा पार्क स्थित जो सरकारी आवास है जो केंद्र सरकार के द्वारा मिला है बाकायदा उस आवास में रहती हैं। और tejashwi yadav की बात करें, निश्चित तौर पे आपने एकदम सटीक सवाल किया है कि वो जो जमीन है और वो जो लैंड है वो ही विवादित है, क्योंकि उस जमीन को लेकर वो कई तरह के सवाल उठे और उस मामले को लेकर सीबीआई के द्वारा भी सर्च ऑपरेशन वहां पे किया गया, ईडी के द्वारा भी सर्च ऑपरेशन किया गया। इसके साथ ही आज से कुछ साल पहले इनकम टैक्स के द्वारा भी उसी प्रॉपर्टी में सर्च ऑपरेशन को अंजाम दिया गया था। तो जिस तरह से एक कहा जा रहा है कि जिस तरह से सीबीआई के द्वारा केस रजिस्टर्ड किया गया था कि जब lalu prasad yadav केंद्रीय रेल मंत्री थे उस वक्त में बिहार के एक विशेष क्षेत्र के विशेष समुदाय के कई लोगों को नौकरी दिया गया। हालांकि जो बयान के दौरान में 11 उम्मीदवारों का नाम सामने आया था और उससे संबंधित पूछताछ भी की गई थी, तो उन 11 उम्मीदवारों के बारे में जो पता चला था कि जमीन दिया गया था और उनको बाद में नौकरी दिया गया था। तो उस मामले में जब जमीन को दूसरे कंपनियों के हाथों बेचा गया और खरीद बिक्री की गई, औने पौने दाम में खरीद बिक्री गई। और जिस तरह से बाकायदा tejashwi yadav वाले जो प्रॉपर्टी है उसको भी बेहद औने पौने दाम में खरीदा गया था। तो यहाँ पर जांच एजेंसी इस मामले की पड़ताल कर रही है कि औने पौने दाम में किस तरह से खरीदा गया, पहला सवाल।
जी
दूसरा, इस मामले में ये जानने का प्रयास किया जा रहा है कि वो जो जमीन है, क्या उसके खरीदारी की जो प्रक्रिया चल रही थी वो tejashwi yadav को पता था या नहीं। हालांकि इस मामले में पहले कई बार tejashwi yadav के द्वारा और उनके परिजनों के द्वारा स्टेटमेंट दिया गया है कि जब वो उसका मालिकाना हक की अगर बात करें तो उस वक्त में जो तमाम जो प्रक्रिया है उससे अनभिज्ञ थे, उनको कुछ भी जानकारी नहीं थी। तो उन्हीं तमाम सवालों का जवाब तलाशने के लिए tejashwi yadav को पूछताछ के लिए बुलाया गया था। हालांकि दिल्ली हाईकोर्ट से भी अपील की गई थी, एक याचिका दायर किया गया था tejashwi yadav के द्वारा। हालांकि उस मामले में साफ तौर पे थोड़ी सी राहत देते हुए कहा गया था कि मार्च तक आपकी कोई गिरफ्तारी नहीं होगी, आप पूछताछ की प्रक्रिया में हिस्सा लें।
जी
और आज भी जब tejashwi yadav पूछताछ के प्रक्रिया में शामिल होने के लिए जब अपने घर से निकल रहे थे तो उस वक्त में वो जांच एजेंसी पे ही सवाल उठा रहे थे। तो एक तरह से कहा जा सकता है कि एक सवाल उठाना और दूसरी तरफ जिस तरह से जिस रफ्तार में जांच एजेंसी के द्वारा कार्रवाई हो रही है, तो कहीं न कहीं कहा जा सकता है कि जांच एजेंसी के जो हमारे सूत्र बताते हैं कि उनके पास काफी महत्वपूर्ण सबूत हैं और जिस तरह से इस मामले में कई अन्य आरोपियों का जो बयान दर्ज हुआ है उसी के आधार पर वो tejashwi yadav से पूछताछ करना चाहते हैं। और अगर उनके खिलाफ इस मामले में की तफ्तीश में कुछ महत्वपूर्ण सबूत मिलता है तो आने वाले जो चार्जशीट हो, जो सप्लीमेंट्री चार्जशीट होगा, उसमें कई नाम जोड़े जा सकते हैं।
जी
लेकिन किनके नाम जोड़े जाएंगे वो अभी तक स्पष्ट नहीं है। लेकिन इतना तो स्पष्ट है कि सीबीआई और ईडी अब के जो दावे हैं वो इस मामले में दावे हैं कि उनके पास काफी महत्वपूर्ण सबूत उनके हाथ लग चुके हैं और इस मामले में कई अन्य आरोपियों को आमने सामने बैठा करके भी आगे पूछताछ की जाएगी। तो एक तरह से कहा जा सकता है कि आज के पूछताछ में क्या क्या जानकारी मिली है, किस तरह से सवाल पूछे गए, किस तरह से जवाब मिले हैं, इस मामले में देर शाम तक जांच एजेंसी के सूत्रों के द्वारा।
जी जी चलिए, बिल्कुल शंकर बन रही है हमारे साथ और फिलहाल।